दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. आज हम भारतीय जनता पार्टी पर बात करने जा रहे हैं। जी, देश की सत्ताधारी पार्टी, सबसे ताकतवर पार्टी और मानी जाती है कि इस समय दुनिया की राजनीतिक पार्टियों में सबसे बड़ी पार्टी बन गई है, ऐसा भारतीय जनता पार्टी के लोग दावा करते हैं। और ये एक हद तक सही भी हो सकता है क्योंकि आबादी के हिसाब से बहुत बड़ा देश है भारत और उसकी ये बड़ी पार्टी है। क्या भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव को जीतने का कोई फार्मूला तलाश चुकी है? क्या जो Assembly elections होने वाले हैं लोकसभा चुनाव से पहले, कई राज्यों में जो इसकी, उसकी स्थिति डामाडोल दिखाई दे रही है, मुश्किलें काफी बड़ी दिखाई दे रही हैं, क्या उनसे निपटने के लिए, वहां चुनाव जीतने के लिए क्या उसकी कोई खास रणनीति है? अभी कई राज्यों में दिखाई दे रहा है कि केंद्र और राज्य का जो नेतृत्व है उसके बीच में एक गैप, कम्युनिकेशन गैप सा है। कई जगह ये नहीं समझ में आ रहा है कि जो एग्जिस्टिंग लीडर पार्टी के हैं, क्या उनकी जगह नए और अपेक्षाकृत युवा नेताओं को उभारा जाना है। जैसा हमने देखा कि गुजरात में जब मोदी जी प्रधानमंत्री बनकर आ गए थे दिल्ली, तो ताबड़तोड़ बदलाव हुए थे गुजरात में और एक इलेक्शन में तो सारे मंत्री और सारे बहुत सारे लोग बदल दिए गए थे, आपको याद होगा। तो क्या Rajasthan में, Madhya Pradesh में, छत्तीसगढ़ में, इस तरह के राज्यों में कोई बिल्कुल नई रणनीति भारतीय जनता पार्टी लेकर आ रही है? अभी उसने Madhya Pradesh में बहुत सारे मंत्रियों को केंद्र के उतार दिया है मैदान में, घोषणा कर दी है। वसुंधरा राजे के बारे में बिल्कुल क्लियरिटी नहीं है कि क्या होगा उनका, उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा या उनको बिल्कुल अलहदा करके, उनको अलग थलग करके चुनाव लड़ा जाएगा। छत्तीसगढ़ में रमन सिंह ही सामने होंगे या कोई और होगा, या सिर्फ मोदी जी का चेहरा होगा जैसा कर्नाटक में था। तो कर्नाटक में मोदी जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया, वही सब कुछ थे, लेकिन नतीजा क्या हुआ सब जानते हैं। तो ऐसे में सवाल उठना स्वाभाविक है और यह सवाल न सिर्फ बाहर उठ रहा है बल्कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी दबी जुबान में ही सही लोग कहने लगे हैं कि मोदी जी का जो पहले वाला करिश्मा है वो अब उतना नहीं रहा। इसमें कोई दो राय नहीं कि आज भी भारतीय जनता पार्टी में नरेंद्र मोदी का कोई विकल्प नहीं है, वो करिश्माई नेता हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन क्या 2024 या उसके पहले विधानसभा चुनाव में उनका करिश्मा काम करेगा? अभी तक जितने वो कदम उठा रहे हैं, जैसे स्पेशल सेशन पार्लियामेंट का बुलाया, वह भी जिस सनसनी, जिस तरह के एक अचानक सस्पेंस क्रिएट किया गया, मानो कुछ ऐसा होने जा रहा है जो अभूतपूर्व होगा और चमत्कृत हो जाएंगे पूरे देश के लोग, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
और महिला आरक्षण जो विधेयक आया उस पर गहरी नाराजगी लोगों में है, खासकर ओबीसी में, जो इस देश का चौवन फीसदी माना जाता है, और जिनको मिला भी है वो भी आउटडेटेड चेक की तरह मिला है। आरक्षण जिनका हुआ है, प्रावधान किया गया है, वो आउटडेटेड चेक है, पता नहीं कब यह लागू होगा, कोई नहीं जानता। तो ऐसी स्थिति में सवाल उठना स्वाभाविक है कि क्या मौजूदा सरकार, मौजूदा पार्टी का जो नेतृत्व है, खास तौर पे नरेंद्र मोदी जी, उनके करिश्मे में कमी आ रही है। ऐसे में क्या कोई विकल्प है? क्या नरेंद्र मोदी जी के पास कोई अस्त्र ऐसा है, ब्रह्मास्त्र ऐसा है जिसके बल पर 2024 में और उसके पहले विधानसभा चुनाव में वो वाकई किला फतह कर लेंगे? क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गांव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। तो आज इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमने Ashutosh को आमंत्रित किया है, वरिष्ठ पत्रकार Ashutosh, जो हिंदुत्व राजनीति पर एक किताब भी लिख चुके हैं, सत्य हिंदी के वो फाउंडिंग एडिटर हैं। तो Ashutosh जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में आज। आप सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि आमतौर पे किसी भी बड़े नेता, करिश्माई नेता का जो एक उसका जो एक ओहदा होता है या उसकी एक जो विशेषता होती है जिसकी वजह से लोग उसको करिश्माई नेता कहते हैं, वो ये कि वो जीतते हुए चुनाव को बहुत जबरदस्त ढंग से और जिता देता है। अगर हल्की फुल्की मार्जिन वाला हो तो प्रचंड बहुमत दिला देता है। लेकिन उससे भी बड़ा करिश्माई नेता वो होता है जो हारते हुए चुनाव को जिता देता है। और मोदी जी के बारे में ये कहा जाता रहा है कि वो करिश्माई नेता हैं। गुजरात से लेकर और देश के चुनाव में भी उन्होंने दिखाया है ये बात अपनी। लेकिन इस बार जब से कर्नाटक का चुनाव हुआ है, ये महसूस किया जाने लगा है बहुत सारे हलकों में, केवल उनके विरोधियों में ही नहीं बल्कि ऐसे लोगों में भी जो इंडिपेंडेंट हैं और एक ऑब्जेक्टिव होकर एनालिसिस करते हैं। कई बार BJP के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं, कई बार बाहर भी हो सकते हैं, कई दफा कि भाई मोदी जी में वो जो करिश्मा जो दिखाई पड़ा था गुजरात के इलेक्शंस में और इसके बाद 14 और 19 में, वैसा करिश्मा शायद नहीं रह गया है। इधर मणिपुर में हम देख रहे हैं कि जो इतना हालात खराब, एक करिश्माई प्रधानमंत्री के तौर पे जो इंपैक्ट डालना चाहिए था राज्य सरकार पर, आखिर डबल इंजन का मुहावरा तो उन्होंने ही खोजा है, लेकिन कुछ भी नहीं ऐसा पड़ा। तो चुनाव से लेकर शासन तक ये करिश्मा कुछ कम होता नजर आ रहा है क्या आपकी नजर में, या केवल उनके कुछ क्रिटिक ऐसा कहते हैं?
नहीं Urmilesh जी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि नरेंद्र मोदी की करिश्मे में और उनकी लोकप्रियता में पिछले दिनों कमी आई, इसमें कोई दो राय नहीं है। और उसके अपने महत्वपूर्ण कारण है। सबसे बड़ा कारण तो यही होता है कि जब कोई नेता 10 साल तक सरकार में रहता है तो उनके वायदों से ज़्यादा उनकी उपलब्धियों के ऊपर चर्चा होती है और उसके आधार पर उनका आकलन शुरू हो जाता है। आपको याद होगा जब 2014 में जब वो कैंपेनिंग कर रहे थे तो कितने सारे वायदे उन्होंने किए थे। बेरोजगारी हटा देंगे, हर साल दो करोड़ लोगों को रोज़गार देने की बात की थी, हर आदमी खाते में पंद्रह लाख रुपए जमा करने की बात थी। आ, इसके अलावा हिंदुस्तान की ऐसी कोई समस्या नहीं थी जिसका हल उनके पास नहीं था, ऐसा उन्होंने प्रदर्शित करने की कोशिश की थी। बहुत हुआ महँगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, माँ गंगा ने बुलाया है, तो हर चीज़ का, हर उपचार, हर बीमारी का इलाज नरेंद्र मोदी ने अपने आप को पेश किया था। आ, लेकिन जब आप 10 साल सत्ता में रह गए हैं तो 10 साल सत्ता के बाद लोग पूछेंगे भाई आपने रोज़गार दिया या नहीं दिया। अभी mood of the nation survey India Today का आया है जिसमें कहा गया है कि बहत्तर फ़ीसदी लोग कह रहे हैं कि बेरोजगारी इस वक्त की सबसे बड़ी समस्या है और छप्पन फ़ीसदी लोग कह रहे हैं कि बेहद गंभीर समस्या है। जहाँ तक प्राइस राइज है वो भी अपने चरम पे इस वक्त मौजूद है। तो वायदों और उपलब्धियों के बीच में जो गैप है, उस गैप का एक नतीजा ये कि लोगों को उनके ऊपर विश्वास कम होना शुरू हो गया है। और कहीं ना कहीं एक बात लोगों के मन में घटती जा रही है कि वो बहुत लच्छेदार बड़ी बड़ी बातें करते हैं और जिसको कि जुमलेबाजी, जो अमित शाह ने शब्द निकाला था, जुमलेबाजी करते हैं, रियलिटी कुछ और है। तो जब जब उपलब्धियों और वायदों के बीच में गैप होगा तो चाहे वो नरेंद्र मोदी हो, चाहे वो इंदिरा गांधी हो, चाहे जवाहरलाल नेहरू हो, उनकी लोकप्रियता में कमी आएगी। और अगर लोकप्रियता में कमी आएगी तो ज़ाहिर सी बात है उनके करिश्मे में भी कमी आएगी, और करिश्मे में कम आएगी तो चुनाव जिताने की क्षमता में भी कमी आएगी। तो एक तो सबसे बड़ा कारण यही है। दूसरा बड़ा कारण यह है कि एक जो एक इंट्रोस्पेक्शन करने की एक क्षमता होती है, जब मीडिया आज़ाद होता है, जब प्रेस आज़ाद होता है, तो लगातार सवाल होते हैं और उन सवालों के आईने में एक ईमानदार असेसमेंट करने की कोशिश भी सरकार को मौका मिलता है करने का। लेकिन अगर सिर्फ़ एक तरीके का नैरेटिव अगर देश के अंदर चलता रहे, एक तरीके की बात करते रहे, रोज सुबह से शाम तक यह कहा जाए कि नरेंद्र मोदी जी तो मास्टर स्ट्रोक कर, हर चीज़ मास्टर स्ट्रोक अगर हो जाएगी, तो फिर नेताओं को भी एहसास होने लगता है कि नहीं, मैं तो कोई गलती कर ही नहीं रहा हूँ, सारे मर्ज की दवा तो मैं ही हूँ, बाकी और जो मेरे विरोधी हैं वो सिर्फ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। तो वो एक जो क्रिटिकल असेसमेंट ऑफ़ होता है खुद अपना करने का, उसकी भी कमी मुझे कहीं ना कहीं दिखाई पड़ती है, क्योंकि अब उनके उनके ना, उनके नारे, उनके वायदे लगभग उसी तरीके के हैं जो 2014 के बाद, उसमें कोई नयापन दिखाई नहीं पड़ रहा, जबकि नरेंद्र मोदी इस बात के लिए जाने जाते थे कि वो नैरेटिव गढ़ लेते हैं। तो ये भी एक बड़ा बड़ा कारण। और तीसरे तीसरा जो बड़ा कारण है कि जिस तरीके से तमाम विपक्षी दल 26-28 दलों का विपक्षी दल एक साथ इकट्ठा हुआ है, उसने भी कहीं ना कहीं एक आक्रामक रुख अख्तियार किया है। सब लगभग एक सुर में बोल रहे हैं, लगातार नरेंद्र मोदी पर हमले कर रहे हैं, उनकी उपलब्धियों के ऊपर तीखे चोट कर रहे हैं। तो इसका भी असर लोगों के ऊपर था। पहले यह था कि सारे विपक्षी दल अलग अलग खांचों में बटे हुए थे अलग अलग भाषा में बोलते थे और वो उस तरीके से नैरेटिव नहीं गढ़ पाते थे जिस तरीके से उनको गढ़ना चाहिए था। तो एक संयुक्त विपक्ष मजबूती के साथ अपनी बातों को रख रहा है, उसका भी असर लोगों के ऊपर पड़ता है। मुझे लगता है ये तीन ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से आज उनकी लोकप्रियता में कमी दिखाई पड़ रही है और वो थके हुए दिखाई पड़ रहे हैं।
एक Madhya Pradesh से जो एक बड़ी खबर दो दिन पहले सामने आई कि साहब, बड़े जो केंद्रीय मंत्री हैं Madhya Pradesh से, बड़े, बहुत टॉप रैंकिंग, जिनको महत्वपूर्ण माना जाता है उनके राजनीतिक किरदार की वजह से और उनके पोर्टफोलियो की वजह से भी, खासकर नरेंद्र सिंह तोमर की बात मैं कर रहा हूँ और अन्य लोग भी, और तमाम एमपीज उनको चुनाव में उतारा जा रहा है। तो इस तरह का जो एक फैसला सामने आ गया इतने समय पहले चुनाव के, क्या इसका मतलब है कि अंदर पार्टी के भी असेसमेंट चल रहा है कि भाई पहले वाले करिश्मे में थोड़ी कमी आई है?
Urmilesh जी, देखिए, पिछले दिनों लगभग दो तीन महीने की बात है जब ऑर्गेनाइजर में एक लेख छपा था और उस लेख में बड़े स्पष्ट तौर पर यह कहा गया था कि नरेंद्र मोदी के, सिर्फ़ नरेंद्र मोदी के बल पे आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं। वो हिंदुत्व परिवार की तरफ़ से एक पहला ईमानदार असेसमेंट था, जहाँ ये कहने की हिम्मत की गई थी और कोशिश की गई थी कि देखिए, हर चुनाव के अंदर हम नरेंद्र मोदी को मुद्दा बना के पेश कर देते हैं। BJP के आरएसएस के विचार परिवार की तरफ़ से इस तरीके का असेसमेंट होता है तो ज़ाहिर सी बात है ऐसा लेख छपने के पहले उस पर काफ़ी मंथन किया गया होगा और इस बारे में काफ़ी सोचा गया होगा। उनको, क्योंकि कभी-कभी ये भी होता है कि आप आमने सामने जो बात शायद कहने में हिचकते हैं और जब नेता इतना बड़ा हो जाता है तब बाकी के लोगों को उनके सामने ईमानदारी से अपनी बात को रखने में दिक्कत पैदा होती है। तब ये सोचा गया होगा कि लेख के माध्यम से हम उनको कम्युनिकेट करें, उनको कन्वे करें कि देखिए अब आप अपने बल पे अकेले चुनाव नहीं जिता पा रहे हैं, लिहाजा कुछ वैकल्पिक रणनीति की भी ज़रूरत है। और इसमें कोई दो राय नहीं कि नरेंद्र मोदी के अंदर एक क्षमता तो अद्भुत है कि वो कभी-कभी बिल्कुल out of the box solution खोजने की कोशिश करते हैं। आपको याद होगा 2017 में जब दिल्ली में एमसीडी का चुनाव हो रहा था तो उस एमसीडी के चुनाव में जितने कैंडिडेट्स थे, पुराने कैंडिडेट्स को पूरी तरीके से बदल के बिल्कुल नए कैंडिडेट लेके लेकर उतरे और उनको ज़बरदस्त कामयाबी मिली आम आदमी पार्टी की मौजूदगी के बावजूद भी। इसी तरीके से गुजरात के अंदर भी उन्होंने पूरी कैबिनेट बदल दी, नया मुख्यमंत्री लेकर आ गए, बिल्कुल एक अननोन चेहरे को लेकर आ गए और दो तिहाई बहुमत से ज़्यादा सीटें उनको मिली। लेकिन इस तरीके के हथगड्डे बार बार कामयाब नहीं होते, कभी कभी ज़मीन उसके लिए बहुत उर्वर होनी चाहिए थी। Madhya Pradesh के अंदर स्थिति क्या है कि वहाँ 18 साल से 18 साल हो गए हैं भारतीय जनता पार्टी की सरकार को, अगर बीच का डेढ़ साल अगर हम कमलनाथ का निकाल दे तो तो 18 साल की एंटी इनकम्बेंसी ये बहुत होती किसी भी सरकार के लिए, अनलेस की नेता बहुत करिश्माई हो।
दूसरी बात क्या है कि पिछले दिनों शिवराज सिंह चौहान को बहुत कमज़ोर करने की कोशिश भी की गई है। शिवराज सिंह चौहान चौथे टर्म में बहुत ही थके हुए लग रहे हैं और ऐसा लग रहा है जैसे कि वो हिंदुत्व के की जो आक्रामकता को जो वो नहीं परस्यू करते, मॉडरेट नेता के तौर पर जाने जाते हैं, उनको लगता है कि ये बड़े नेताओं की नज़र में आने का एक एक फॉर्मूला ये भी हो सकता है तो वो योगी आदित्यनाथ की नकल करते हुए दिखाई पड़े, जो उनको सूट नहीं करता है। तो और तीसरी बात यह है कि कहीं ना कहीं एक कोशिश है कि शिवराज सिंह चौहान जैसे वरिष्ठ नेताओं को, छत्रपों को, चाहे वो हो, चाहे वसुंधरा राजे सिंधिया हो, चाहे रमन सिंह हो, इनको किनारे किया जाए और ऐसे नेताओं को सामने लाया जाए जो बिल्कुल केंद्र के इशारे पर उठते बैठते हो। तो मैं, मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि नरेंद्र सिंह तोमर उन लोगों में से हैं, लेकिन नरेंद्र सिंह तोमर जैसे लोगों को चुनाव लड़ाने का फैसला भारतीय जनता पार्टी का इस बात का एहसास जताता है कि उनको लग रहा है कि Madhya Pradesh के अंदर चिंताएँ हैं, चुनाव जीतना उनके लिए मुश्किल है, इसलिए नरेंद्र सिंह तोमर जैसे लोगों को उतार कर कुछ कोशिश करके देखते हैं। ये डिफेंसिव स्ट्रेटजी है और इसका कोई बहुत फ़ायदा होगा मुझे लगता नहीं, क्योंकि नरेंद्र सिंह तोमर की छवि ऐसी नहीं है कि वो बड़े मास बेस वाले लीडर लीडर हो, बड़े करिश्माई नेता हो, वो एक एक, एक साधारण मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट जिस तरीके से होते हैं उस तरीके के हैं। हो सकता है एक दो कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनका असर हो, तो उनको उतार कर अगर, अगर BJP ये सोचती है कि वो Madhya Pradesh का मैदान मार लेंगे, तो मुझे लगता है वो बहुत बड़ी गलतफहमी का शिकार है।
अगर पार्टी के अंदर ऐसा एहसास है तो फिर क्या वजह है कि भाजपा आला कमान ये लोग वसुंधरा राजे को आई I mean mean, ज़्यादा से ज़्यादा उनको अपने साथ रखना और एक टीम के तौर पे BJP को मैदान में उतारना अशोक गहलोत के खिलाफ वो करने के बजाय एक तरह से उनको आइसोलेट करने में लगे हुए हैं। तो क्या ऐसा आ, उनकी रणनीति में सुरखाब का पर लगा आपको दिखता है या आपको कोई संभावना उसमें नज़र आती है कि अचानक कोई चमत्कार कर देंगे कि माइनस वसुंधरा BJP जो है अशोक गहलोत को चुनौती दे लेगी और हरा देगी?
पार्टी पूरी तरीके से नरेंद्र मोदी में सिमट कर रह गई है। वो अगर जीतते हैं तो पार्टी जीतती, वो हारते तो पार्टी हार जाती है। ये एक बड़ा कारण है। और अगर इसकी तुलना आप अटल आडवाणी के जमाने से करें तो अटल और आडवाणी के जमाने में हर राज्य के अंदर भारतीय जनता पार्टी के बड़े पावरफुल छत्रप खासतौर पर 80 और 90 के दशक में उभर के सामने आए। और अगर आप किसी भी स्टेट के अंदर चले, अगर आप महाराष्ट्र में भी जाते तो आपको प्रमोद महाजन, गोपीनाथ मुंडे मिल जाते। आप कर्नाटक के अंदर अश्विनी कुमार और येदियुरप्पा थे। Madhya Pradesh के अंदर उमा भारती, शिवराज सिंह चौहान जैसे नेता थे। उत्तर प्रदेश में कल्याण सिंह, राजनाथ सिंह थे। हिमाचल प्रदेश जैसे राज्य में भी प्रेम कुमार धूमल थे। और उसी तरीके से शांता कुमार थे।
शांता कुमार।
इसी तरीके से राजस्थान के अंदर उन्होंने वसुंधरा राजे सिंधिया को को भेजा और उनको एक बड़े नेता के तौर पर उभरने का मौका दिया। आपको ध्यान होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में Vasundhara Raje Scindia minister of state for external affairs थी। और जब भैरव सिंह शेखावत की जगह, जब भैरव सिंह शेखावत को केंद्र में लाया गया और उनको जब भेजा गया तो लोगों ने कहा कि ये वसुंधरा के बस का नहीं है।
लेकिन जिस तरीके से उनको सपोर्ट दिया गया, वसुंधरा राजे सिंधिया एक बहुत पावरफुल लीडर के तौर पर इमर्ज की वहाँ पे। तो वो अटल आडवाणी के जमाने में BJP के अंदर फ्यूचर लीडरशिप डेवलप करने की, उनको ट्रेन करने की, उनको ग्रूम करने का एक स्पेस था। आज वो स्पेस पूरी तरीके से खत्म हो गया है। इसका कारण यह भी हो सकता है कि अटल और आडवाणी को शायद छत्रपों से उतना असुरक्षा बोध नहीं था। हो सकता है, ये मेरा असेसमेंट है कि जो वर्तमान भारतीय जनता पार्टी की लीडरशिप है उसके अंदर ये, ये असुरक्षा बोध हो और ये भी हो कि राज्य जैसा भी हो चलाऊँगा तो मैं अपने हिसाब से। तो जो फर्क जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी की लीडरशिप में था, आज मैं वही फर्क में BJP में नरेंद्र मोदी और अटल आडवाणी की लीडरशिप में देखता हूँ कि जवाहरलाल नेहरू के जमाने में बड़े से बड़े दिग्गज छत्रप हुआ करते थे, जिनसे जवाहरलाल नेहरू के नोकझोंक भी होती थी, दोनों एक दूसरे की आलोचना भी करते थे, लेकिन न तो नेहरू जी उनकी वजह से सुरक्षित महसूस करते थे, न वो नेता असुरक्षित महसूस करते थे। लेकिन इंदिरा गांधी के आने के बाद से असुरक्षा बोध इतना बढ़ गया कि धीरे धीरे राज्यों के अंदर क्षत्रपों को पूरी तरीके से एक तरीके से शमन हो गया और वही भारतीय कांग्रेस पार्टी के पराभव का एक बड़ा कारण भी बनी। तो मैं ये तो नहीं कहता हूँ कि आने वाले समय में BJP का पराभव होगा, लेकिन ये वो बीज है जिसको अगर समय रहते अगर ठीक नहीं किया जाएगा तो BJP को दिक्कत होगी। मुझे लगता है कि जब आप जब वसुंधरा राजे सिंधिया का कोई रिप्लेसमेंट आज की तारीख में Rajasthan BJP के पास नहीं है, शिवराज सिंह का चौहान का रिप्लेसमेंट कोई Madhya Pradesh में नहीं है, रमन सिंह का कोई छत्तीसगढ़ में नहीं है, तो फिर आप आ, उनको आगे बढ़ा के नेता आगे बढ़ा के क्यों नहीं चुनाव लड़ते हैं? कर्नाटक का उदाहरण हमारे सामने है, जहाँ येदियुरप्पा को हटाया गया और उसके बाद कर्नाटक में BJP की कितनी बुरी गति हुई।
ये इस मामले में खासकर मोदी जी काफ़ी I mean पहल करते हैं इस तरह की कि भाई अगर कुछ नहीं दिख रहा है लोगों को चौंका दो, कुछ ऐसी चीज़ कर दो जिससे लगता है कि समाधान हो जाए। और उन्होंने किया भी कई जब कई बार है, गुजरात में किया है, दूसरे और स्टेट्स में भी किया है। अभी देखा गया कि सेंटर में एक बड़ा फैसला किया उन लोगों ने अचानक, किसी ने सोचा नहीं था, और वो था कि स्पेशल सेशन पार्लियामेंट का होगा, और उसकी कोई घोषणा नहीं की गई कि भाई इसमें मुद्दा क्या रहेगा। लंबे समय तक सनसनी रही, एक मिस्ट्री रही कि आखिर इसमें होना क्या है। फिर एक दिन अचानक ब्रीफ किया गया और बताया गया है ये ये बिल आएँगे, लेकिन उस समय तक भी एक नेशन एक चुनाव इसकी अटकल लगाई जा रही थी। लेकिन उस बीच में हुआ ये कि राम पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक कमेटी बन गई थी, तो लोगों को लगा कि अब तो देर होगी, इसलिए अभी तो कुछ हो नहीं सकता है इस पर पार्लियामेंट सेशन में। यह स्पष्ट हो गया। फिर लोगों ने सोचा कि जरूर मोदी और शाह जी के पास कुछ न कुछ ऐसी चमत्कारी चीज है इस स्पेशल सेशन के लिए जो पूरे देश को चौंका देगी, और इंडिया एलायंस जो एक कोशिश कर रहा है ब्रेक थ्रू की, वो अचानक थम जाएगा सब कुछ और चमत्कार हो जाएगा राजनीति में। लेकिन हमने देखा कि वो महिला आरक्षण विधेयक के तौर पे सामने आया। ये चमत्कार कर सकता था, निश्चित रूप से चमत्कार ये कर सकता था, लेकिन ओबीसी की महिलाओं का आरक्षण उसमें इनकारपोरेट नहीं किया गया। और ओबीसी का जो प्लैंक है, ओबीसी का जो पूरा हिस्सा है, वो भारतीय जनता पार्टी के लिए कांग्रेस के मुकाबले ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा है। अगर पिछले 20 साल की आप politics देखिए, अब कांग्रेस धीरे धीरे ओबीसी के हलकों में politics करने की कोशिश कर रही है और उसने अनाउंस भी कर दी है कई चीज़ें अपनी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी में ओबी ओबी को लेकर ओबीसी में इन दिनों गहरी निराशा है। तो ये जो स्पेशल सेशन है वो मुझे लगता है कि एक राजनीतिक रूप से जो चमत्कार करने वाला था, वो कोई चमत्कार दिखाए बगैर उसका उसका समापन हो गया। और दूसरी बात कि इधर ओबीसी सेक्शंस में आरक्षण विधेयक जो पास हुआ उसके खिलाफ देशव्यापी हड़ताल होने की बात चल रही है, आह्वान भी कर दिया है कुछ लोगों ने 30 तारीख को। तो आप इस पूरे प्रकरण को कैसे देखते हैं जो ये एक फुलझड़ी छोड़ी गई, एक कदम उठाया गया और उसका अंत इस प्रकार हुआ है?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि इसकी तारीख को हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि जब मुंबई के अंदर INDIA गठबंधन की बैठक होने वाली थी, उसी दौरान स्पेशल सेशन का ज़िक्र किया गया। तो एक तो ये बात बिल्कुल स्पष्ट मेरे दिमाग में है कि कहीं ना कहीं ये हेडलाइन मैनेजमेंट का एक हिस्सा था। स्पेशल सेशन बुला दिया गया और अगर इनके पास उस वक्त कोई एजेंडा होता, कोई विषय होता तो उसी वक्त उसका उसका ऐलान कर देने, कर देना चाहिए था। क्योंकि संसद में तो आप बिना बताए तो कोई चीज़ ला नहीं सकते, आपको बताना तो पड़ेगा एडवांस में। तो ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसके, जिसको आप बताना नहीं चाहते थे? मुझे लगता था इन्होंने अनाउंस कर दिया और उनके पास इसका इस, कोई पुष्ट कारण नहीं था कि हमें इस विषय के ऊपर बात करनी है। लेकिन बाद में अंदरूनी तौर पर कहीं ना कहीं चर्चा हुई होगी तो उन्होंने सोचा होगा कि महिला आरक्षण बिल को हम लेकर आते हैं इसमें। महिला आरक्षण बिल मेरे ख्याल से ये इनकी एक बड़ी गलती के तौर पर सामने आएगा। उसका कारण बड़े स्पष्ट है। पहली चीज़ तो ये है कि अगर किसी एक बिल को लेके अगर आप उस पर चर्चा होती है, माहौल बनता है, तो देश के अंदर एक विमर्श बनता है और उस विमर्श का फ़ायदा और नुकसान दोनों ही होता है। फ़ायदा ज़्यादा होता है कि सत्ताधारी पार्टी अगर उसको ठीक से लोगों से कनेक्ट कर सके। तो एक तो विमर्श जो बनना चाहिए था, जो पृष्ठभूमि बननी चाहिए थी, वो नहीं बनी। दूसरी बात यह कि जो बिल लाया गया उसमें इस बात की कोई निश्चितता नहीं कि कब से लागू होगा। कि अभी लोगों, लोग तो ये कह रहे हैं कि शायद 2034 में भी लागू नहीं हो पाएगा। तो जब इस तरीके की अनिश्चितता होती है तो उससे भी लोग अपने आप को छला हुआ महसूस करते हैं। तीसरी बात जो है, भारत इसमें ओबीसी के लिए आरक्षण नहीं करना, ये मुझे लगता है इनकी सबसे बड़ी गलती है। क्योंकि ये ओबीसी उत्तर प्रदेश जैसे इलाकों में कहीं ना कहीं BJP की तरफ़ से आती हुई दिख रही थी। उसमें एक आकर्षण तो नहीं कहूँगा, लेकिन एक था कि चलो एक हमने तमाम राजनीतिक पार्टियों को अपना के देखा है, ओबीसी तबका सोचता था BJP को भी अपनाकर देख लेते हैं, लेकिन ओबीसी का नहीं लाना ये अपने आप में एक बड़ी पहेली है। क्यों नहीं लाए, इसका कारण बहुत स्पष्ट है। भारतीय जनता पार्टी की जो मातृ संस्था है आरएसएस, वो हिंदुत्व की विचारधारा को प्रतिपादित करती है। और हिंदुत्व की विचारधारा के अंदर जो ये रिजर्वेशन आरक्षण और जो ये जातिगत ओबीसी ओबीसी कोटा, उनकी नज़र में ये हिंदुओं के अंदर विभाजन पैदा करता है। यानी जो हिंदू यूनिटी है, उसको कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करता है, उसको कमज़ोर करता है। और अगर ओबीसी आरक्षण करेंगे तो तो दिक्कत पैदा हो सकती है। चौथा कारण मुझे लगता है ये कि इनके मन में यह डर था कि अगर ओबीसी तबके को अगर हमने आरक्षण दे दिया महिलाओं के अंदर तो जो अपर कास्ट है, जो ओवरवेलमिंगली BJP को वोट करता है, उत्तर प्रदेश के आंकड़े इस बात को बताते हैं कि ब्राह्मण तबका 89 परसेंट, क्षत्रिय तबका 86 परसेंट, वैश्य तबका लगभग बयासी तिरासी परसेंट वोट करता है। यानी एक तरफा वोटिंग होती। मुसलमानों के बारे में कहा जाता है एक तरफा वोटिंग करती है, लेकिन कभी अपर कास्ट एक तरफा BJP को वोट कर रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर, इसकी चर्चा नहीं होती। तो उनको लगा कहीं वो इनसे नाराज़ ना हो जाए, इसलिए इन्होंने ओबीसी आरक्षण के बारे में उसको एक तरीके से किनारे रख दिया। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि इससे कोई बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, मुझे लगता है ये बूमरांग भी कर सकता है इनके ऊपर। और अगर ओबीसी के अंदर ये मैसेज चला गया कि दरअसल उनको तो कुछ मिला ही नहीं है, वो इतने सालों तक दो चुनाव में इन्होंने BJP को वोट दिया है, उनके हाथ में क्या आया? क्या नरेंद्र मोदी की छवि एक ओबीसी नेता की है? नहीं। अगर नरेंद्र मोदी की छवि ओबीसी नेता है तो अशोक गहलोत की छवि भी ओबीसी नेता की होनी चाहिए, तो सारे ओबीसी अशोक गहलोत को वोट करते। ऐसा होता नहीं है। एक नेता जब राष्ट्रीय नेता बन जाता है तो जाति धर्म की परिधि से बाहर निकल जाता है और उससे उम्मीदें भी बढ़ती हैं। ओबीसी तबके को उम्मीदें थी कि मोदी जी उनको, उनके लिए कुछ करेंगे, लेकिन सिर्फ़ वायदे हुए अगर नहीं किया तो फ़ायदा तो नहीं मुझे दिखाई पड़ता है, नुकसान भले हो सकता
तो ऐसी स्थिति में मेरा आपसे जो सवाल है वो यही है कि क्या 2024 के लिए मोदी जी को, भारतीय जनता पार्टी को एक करिश्माई मुद्दे की या चमत्कारी मुद्दे की तलाश होगी जो कुछ कर सके? जैसे 2019 में एक मुद्दा अचानक निकल गया था पुलवामा के रूप में, जैसे 2024 में तो खैर मुद्दे ही मुद्दे थे ये कि भाई 15 लाख लाएँगे, देश को बनाएँगे, बिल्कुल सब कुछ ठीक कर देंगे, सबका साथ सबका विकास होगा वगैरह वगैरह। और अभी जैसे राम मंदिर का एक मसला है, लोग कहते हैं कि इसका बड़ा असर पड़ेगा, लेकिन कितना असर पड़ेगा? राम मंदिर तो ऑलरेडी बनने की बात है और अगर उद्घाटन उसका हो गया तो क्या 2024 के लिए यही एक मुद्दा होगा, या आप समझते हैं कि मुद्दे की तलाश जरूरी है BJP को, कुछ ऐसा जिससे कि वो चमत्कार कर सके?
है। दो चीज़ें हैं। पहली बात तो 2024 का चुनाव सिर्फ़ BJP आरएसएस और मोदी के लिए नहीं, बल्कि इस देश के लिए बहुत निर्णायक साबित होगा। और ये अगर ये तय होगा कि दरअसल यहाँ के बाद देश की दिशा क्या होगी। जो जिन सपनों को लेकर हमारे आज़ादी के परवानों ने, आज़ादी के दीवानों ने, जो स्वतंत्रता सेनानी जो सपना देखा था, क्या हिंदुस्तान उस देश, उस रास्ते पर आगे बढ़ेगा या जो आरएसएस का रास्ता उस रास्ते पर आगे बढ़ेगा? तो उस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है। दूसरी बात, मेरा मानना यह कि 2014 2019 का चुनाव भारत में एक एक जिसे कहते हैं असमान स्थितियों का चुनाव था। 2014 में जो कांग्रेस पार्टी के मनमोहन सिंह की सरकार के खिलाफ जो भ्रष्टाचार के गंभीरतम आरोप लगे थे, उसके खिलाफ जनता ने रिवोल्ट किया था। तो उसमें मोदी ने कोई और भी होता तो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन था वो, और वो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन में कांग्रेस को हारना ही हारना था, मनमोहन सिंह की सरकार जानी ही जानी थी, जो भी उपलब्ध होता विकल्प उसकी सरकार बन जाती। Modi ji was there at the right time at the right place. 2019 के चुनाव में भी जिस तरीके से बालाकोट का कांड हुआ, जिस तरीके से पुलवामा हुआ, उसकी वजह से भी पूरा पूरा जो चुनाव था वो सामान्य नहीं रह गया था। और एक राष्ट्रवाद आकर्ष जो पाकिस्तान विरोधी जो एक माहौल बना था और उसको जिस तरीके से BJP ने भुनाने की कोशिश की, उसका असर था। मेरा अपना मानना है कि 2024 का चुनाव एक सामान्य चुनाव होना चाहिए, अगर कोई अकस्मात तरीके से कोई दूसरी घटना ना हो जाए। मैं ये नहीं मानता हूं कि ऐसी कोई घटना सरकार की तरफ से प्रायोजित होगी, लेकिन राजनीति में और जीवन में कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो ये पहला चुनाव होगा जो 2014-2019 की तरीके से अलग होगा। दोनों राजनीतिक गठबंधन अपनी अपनी ताकत, अपने अपने मुद्दों, अपने अपने नेतृत्व की क्षमता के आधार पर लड़ेंगे। उसमें जो लोगों से कनेक्ट कर पाएगा उसको फायदा पहुंचेगा। आज की तारीख में मुझे लगता है कि जिस तरीके से 28 दलों का गठबंधन बना है और उन्होंने जिस एकजुटता का परिचय दिया जिसकी उम्मीद मुझे भी नहीं थी, आ, वो राष्ट्रीय स्तर पर अगर एकजुटता को मजबूती से पेश कर पाया और एक विकल्प के तौर पर पेश कर पाया और एक विचारधारात्मक वैकल्पिक स्थापना के तौर पर पेश कर पाया, तो 2024 भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है। यह मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं। हाँ, अब आने वाले छह महीने के अंदर कुछ नई घटना हो जाए तो फिर मैं उसके बारे में नहीं कह पाऊं। आज की तारीख मुझे लगता है, और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी के तमाम कदमों से भी लगता है कि वो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर परेशान है और उनको भी ये डर है कि कहीं ना कहीं दिक्कत है इस वक्त।
इस बीच में अटकल आ रही है एक और सवाल कि इंडिया अलायंस में कुछ एक कॉन्स्टिट्यूएंट्स को कुछ क्रूशियल स्टेट्स में किसी न किसी तरह से तोड़ा जाए और तोड़ने के लिए सत्ताधारी दल के पास बहुत सारे अस्त्र हैं, उसकी चर्चा मैं नहीं करूंगा। तो क्या आपको लगता है कि एक निशाना इंडिया अलायंस है कि कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स को बाहर किया जाए?
देखिए, वो वो संभावना, उस संभावना से आप इनकार नहीं कर सकते हैं। लेकिन आज की तारीख में अगर आप, क्या भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस को अलग कर पाएगी? संभव नहीं है। क्या ममता बनर्जी को कर पाएगी? संभव नहीं, क्योंकि वहां दोनों एक दूसरे के आमने सामने। क्या उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव को अलग कर पाएगी? अगर दोनों अगर वो कोशिश करें तो अखिलेश यादव की राजनीति खत्म हो जाएगी।
तमिलनाडु के अंदर कोई संभावना बनती नहीं है, कर्नाटक के अंदर कोई संभावना बनती नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि महाराष्ट्र के अंदर शरद पवार जो इधर से उधर ढुलमुल होते रहते हैं या उद्धव ठाकरे, इनके बीच में अगर कोई संबंध हो जाए तो बात अलग है। या नीतीश कुमार क्या दोबारा BJP के साथ जा सकते हैं? अटकलें बहुत हैं, अफवाहें बहुत हैं, लेकिन मुझे उसमें दम नजर नहीं आता है। तो सिवाय महाराष्ट्र को छोड़ के कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ भारतीय जनता पार्टी एनडीए के गठबंधन में दरार डाल सकती है या उनमें से किसी को अपनी तरफ खींच सकती है। लेकिन जिस तरीके की राजनीति इस वक्त हो चुकी है, उसमें मुझे नहीं लगता कि शरद पवार और उद्धव ठाकरे इस तरीके की कोई हिमाकत करेंगे जिससे इंडिया इंडिया गठबंधन कमजोर होगा। कोशिश होगी, हो सकता है कि जगह कामयाब भी हो जाए, लेकिन एक बात नहीं भूलना चाहिए कि ये क्यों सब एक साथ हुए हैं, क्योंकि सबके मन में अब ये स्पष्ट हो गया है कि अगर नरेंद्र मोदी का मिलकर मुकाबला नहीं करेंगे तो हम सब लोगों की राजनीति पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी।
जी।
हम राजनीतिक पार्टी के तौर पर बचेंगे भी या नहीं बचेंगे, इसकी भी संभावना कम दिखाई पड़ती है। तो ये अस्तित्व का संकट है जो सबको एकजुट बनाए हुए है।
शुक्रिया Ashutosh, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।